नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी साथियों का Xmart Study यूट्यूब चैनल पर। साथियों, आपके लिए BPSC 7th phase के यानी बिहार शिक्षक भर्ती 2023 के लिए 1500 general science का महामैराथन विज्ञान का संपूर्ण निचोड़ लेकर आए हैं, जिसका आज हम लोग पहला क्लास करेंगे और आज इस क्लास में पूरे 100 क्वेश्चंस करेंगे। तो साथियों, आज का ये क्लास आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बिहार शिक्षक भर्ती में अपना एक सीट पक्की करने के लिए। चाहे आप किसी भी कक्षा के लिए आवेदन किए हो, कक्षा एक से बारह तक के लिए, सभी के लिए ये महत्वपूर्ण क्लास होने वाला है। तो अंत तक जरूर देखिएगा बिना बिना क्वेश्चन को स्किप किए। और आपको बता दें, बिहार शिक्षक भर्ती के लिए एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस ऑल सब्जेक्ट के आपको classes चैनल के अंदर मिलने वाले हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा नए साथी लोग, और इस क्लास को लाइक और अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दीजिएगा। बिना देरी किए हम लोग क्लास में आगे बढ़ेंगे, क्योंकि आपका समय बहुत कीमती है और आपका समय बर्बाद नहीं करेंगे। चलिए बिना देरी किए क्वेश्चंस को देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, हमें वास्तविक सूर्योदय से पहले कुछ मिनट पूर्व ही सूर्य दिखाई देने लगता है ना, इसका कारण क्या है? तो देखिए, हमें वास्तविक सूर्योदय से कुछ मिनट पूर्व ही सूर्य दिखाई देने का कारण है साथियों प्रकाश का अपवर्तन। याद रखिएगा, ये प्रकाश के अपवर्तन के कारण होता है, यानी याद रखिएगा रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, प्रकाश का अपवर्तन। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, लीवर फ्यूलक के शरीर का आवरण क्या कहलाता है? तो देखिए, लीवर फ्यूलक के जो शरीर का आवरण होता है उसे क्या कहा जाता है? तो आपको याद रखना है साथियों पेलिकल। देखिए, एक चीज आपको बता दें, आपको जो क्वेश्चंस करवाएंगे ये 1500 क्वेश्चन सामान्य विज्ञान के, इसमें से आधे क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, यानी पिछले सालों में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं बीपीएससी में। और एक चीज बता दूं, बाकी आधा क्वेश्चन आपके लिए एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, यानी इस बार बिहार शिक्षक भर्ती में जो क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, तो ये जो सेशन है आपको पूरा कंप्लीट करना है ताकि जो है आपका एक सीट पक्का हो जाए। अगला क्वेश्चन है साथियों, देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंचुआ किसानों को किस प्रकार लाभ पहुंचाता है? देखिए, आपने कहीं ना कहीं पढ़ा होगा कि केंचुआ को किसानों का परम मित्र बोला जाता है। तो केंचुआ किसानों को किस प्रकार से लाभ पहुंचाता है? तो याद रखिए ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा, भूमि को पोल करके। ठीक है, भूमि को पोल करके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि के वेग का मान सबसे कम किसमें होता है? देखिएगा, ध्वनि का वेग जो होता है वो सबसे कम किसमें होता है? तो याद रखिएगा साथियों, ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपका राइट आंसर होगा गैस। और ये जो ऑप्शन है ठोस, द्रव, गैस, पारा, इनमें से सबसे अधिक किसमें होता है? तो ठोस में, याद रखिएगा सॉलिड में। देखिए, ध्वनि का चाल सबसे अधिक ठोस में ही होता है, यानी जो चीज सॉलिड होता है जैसे कि स्टील, याद रखिएगा, और सबसे कम होता है गैस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैव आवर्धन से क्या तात्पर्य है?
तो ध्यान दीजिएगा साथियों, जैव आवर्धन क्या होता है? तो देखिए उत्तरोत्तर उत्तरोत्तर पोषण स्तरों के जीवों में पीड़कनाशियों की मात्रा का बढ़ना, इसको हम जैव आवर्धन बोलते हैं। आपको क्वेश्चंस जो है ना साथियों बिल्कुल लेवल वाले क्वेश्चंस करवाएंगे जो कि आपके पेपर में आपको देखने को मिलेंगे। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अवशेषी अंगों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो ध्यान से देखिएगा, जो अवशेषी अंग होते हैं और उनका जो अध्ययन होता है वो क्या कहलाता है? तो साथियों याद रखिएगा डिस्टियोलॉजी, करेक्ट है option number A. Next question है, संसार में पौधों के वितरण का अध्ययन क्या कहलाता है? तो याद रखिएगा संसार में पौधों के वितरण का अध्ययन किस नाम से जाना जाता है? तो फाइटोज्योग्राफी के नाम से, करेक्ट है ऑप्शन नंबर ए। माइका क्या है? देखिए माइका के बारे में पूछा है, ऑप्शन के अकॉर्डिंग बताना है कि कौन सा कथन माइका के संदर्भ में सही है। तो माइका के संदर्भ में ऑप्शन नंबर ए जो है ये बिल्कुल सही है। देखिए माइका, माइका जो होता है ना साथियों, ये उष्मा और विद्युत इन दोनों का ही सुचालक हो रहा है, माफ करना कुचालक होता है, ठीक है, यानी करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, उष्मा और विद्युत दोनों का ही कुचालक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोहे में जंग लगने की क्रिया किसकी सहायता से होती है? याद रखिएगा जल एवं ऑक्सीजन के कारण, है ना, किसकी सहायता से? तो जल और ऑक्सीजन की सहायता से, जिसको हम ऑक्सीकरण बोलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिएगा निम्नलिखित में से कौन सी सूचना प्रौद्योगिकी परिभाषिकीय नहीं है? तो ध्यान रखिएगा इनमें से कौन सी सूचना प्रौद्योगिकी परिभाषिकीय नहीं है। तो ध्यान से देखिएगा साथियों, देखिए आपका लॉगिन भी है, मॉडेम भी है, पासवर्ड भी है, पिनाका नहीं है। ऑप्शन नंबर डी जो है पिनाका, ये साथियों सूचना प्रौद्योगिकी परिभाषिकीय नहीं है, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। चलिए आज का अगला क्वेश्चन है, देखिएगा पद एमबी, एमबी प्रयोग किया जाता है किसके लिए? यानी एमबी जो कंप्यूटर में प्रयोग होता है या इंटरनेट में प्रयोग होता है तो इसका फुल फॉर्म क्या होता है? तो मेगाबाइट्स होता है, करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी मेगाबाइट्स, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विटामिन ए सर्वाधिक उपलब्ध होता है किसमें? यानी इनमें से किसमें सबसे अधिक मात्रा में विटामिन ए होता है? तो देखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गाजर में। गाजर में सबसे अधिक मात्रा में विटामिन ए होता है, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला, निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण दूध में मिठास आ जाती है? तो देखिए दूध में मिठास किसकी उपस्थिति के कारण आ जाती है? याद रखिएगा लैक्टोज की उपस्थिति के कारण, करेक्ट है ऑप्शन नंबर बी लैक्टोज। जैविक सिस्टम में रासायनिक क्रिया की प्रक्रिया को तेज करने में उत्तरदायी पदार्थ क्या होता है? तो ध्यान से देखिएगा जैविक सिस्टम में रासायनिक क्रिया की प्रक्रिया को तेज करने में जो उत्तरदायी पदार्थ होता है वो क्या होता है? तो याद रखिए एंजाइम, करेक्ट है साथियों ऑप्शन नंबर सी। साल्वे प्रक्रम द्वारा औद्योगिक निर्माण किया जाता है किसका? यानी इनमें से किसका निर्माण उद्योगों में किया जाता है साल्वे प्रक्रम के द्वारा? तो याद रखिएगा सोडियम कार्बोनेट्स का। सोडियम कार्बोनेट्स जो होते हैं ना साथियों, N A two C O three sodium carbonates, इनका निर्माण उद्योगों में किया जाता है साल्वे प्रक्रम के द्वारा, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, सियान बल की इकाई क्या है? तो याद रखिएगा सियान बल की इकाई होती है poise, option number A correct answer है।
देखिए टिंचर आयोडीन, टीचर नहीं टिंचर, टिंचर आयोडीन क्या होता है या किसे कहते हैं? तो याद रखिए आयोडीन जब अल्कोहल में घुलता है या विलय होता है तो उसको हम टिंचर आयोडीन बोलते हैं, यानी आयोडीन का अल्कोहलिक विलयन। करेक्ट है option number D. Next question है साथियों, घरेलू छिपकली चिकनी दीवार पर किसकी उपस्थिति के कारण चढ़ जाती है? अच्छा, आपने घरों में छिपकली देखा होगा, देखते हो ना दीवार पर चढ़ जाता है, तो वो किसकी उपस्थिति के कारण? तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। देखिए उंगलियों पर चिपकने वाले लैमली युक्त गद्दियाँ जो होती है ना छिपकली पर, उसके कारण। तो याद रखना उंगलियों पर चिपकने वाले लैमली युक्त गद्दियों के कारण। करेक्ट है ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से कौन सा उत्तक घाव भरने में सहायक होता है? देखिएगा इनमें से कौन सा वो उत्तक है जो घाव भरने में सहायक होता है? याद रखिएगा साथियों राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए एपिथेलियमी उत्तक। अगला एडवर्ड जेनर निम्नलिखित में से किस रोग से जुड़े हैं? तो देखिए एडवर्ड जेनर आप सभी ने पढ़ा होगा कि चेचक के टीके का आविष्कार किया था, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी चेचक से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चमगादड़ रात में किसका उत्सर्जन करके अपने शिकार के बारे में दूर से भी जानकारी पा सकते हैं? तो साथियों याद रखिएगा पराश्रव्य ध्वनि की सहायता से, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, थर्म किसका यूनिट है? तो देखिए थर्म किसका यूनिट होता है? ये तो हीट का यूनिट है ना, हीट यानी उष्मा का। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर ए उष्मा। अगला है, तरल पदार्थ का घनत्व कम करने पर उस पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो याद रखिएगा साथियों जब तरल पदार्थ का घनत्व कम किया जाता है तो वो कम हो जाता है, उसका प्रभाव भी कम हो जाता है, यानी करेक्ट है ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है, टेस्ला यूनिट किस क्षेत्र से संबंधित है, यानी टेस्ला किसका मात्रक है? तो याद रखिएगा टेस्ला ये चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक होता है, तो करेक्ट है ऑप्शन नंबर ए चुंबकीय क्षेत्र का। विद्युत चालकता की यूनिट क्या है? तो देखिए विद्युत चालकता का यूनिट होता है साथियों मोह। मोह को हम उल्टा ओम इस प्रकार से लिखते हैं, याद रखिएगा। जैसे कि ओम को इस प्रकार लिखते हैं जो प्रतिरोध का मात्रक होता है, उसी तरह विद्युत चालकता का जो मात्रक होता है वो होता है उल्टा ओम, जिसको मोह बोलते हैं, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, पिक्नोमीटर नामक उपकरण का प्रयोग किसे मापने के लिए किया जाता है? तो देखिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी घनत्व को मापने के लिए। अगला क्वेश्चन है, एम्पियर सेकंड किसका मात्रक है? तो देखिए एम्पियर सेकंड जो है ये आवेश की मात्रा का मात्रक है, आवेश की मात्रा, ऑप्शन नंबर बी। और साथियों और एक चीज याद रखना कि अगर आपसे पूछे कि आवेश का मात्रक क्या होता है या आवेश का ऐसा मात्रक क्या होता है, तो कूलम, और आवेश की मात्रा का तो एम्पियर सेकंड, ये दोनों चीजें याद रखना, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, द्रव तापमापी की अपेक्षा गैस तापमापी अधिक संवेदी होती है क्योंकि गैस क्या करता है? तो देखिए गैस जो होता है ना वो द्रव की अपेक्षा अधिक प्रसार करती है, इसीलिए द्रव तापमापी की अपेक्षा गैस तापमापी अधिक संवेदी होती है। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर ए।
सर्वोत्तम उष्मा सुचालक कौन सा है, यानी सबसे अच्छा उष्मा का चालक इनमें से कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर ए में है पारद यानी पारा एच जी मरकरी, जो कि उष्मा का सबसे अच्छा चालक है, तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। अगला है ऑटोमोबाइलों यानी मोटर कारों में हाइड्रोलिक ब्रेकों के कार्यकरण पर कौन सा नियम लागू होता है? तो देखिए आप सभी ने पढ़ा होगा कि हाइड्रोलिक ब्रेकों पर कौन सा नियम लागू होता है, तो पास्कल का नियम है ना, तो करेक्ट होगा ऑप्शन नंबर बी, याद रखिए पास्कल का नियम। अगला है हीरे की चमक का क्या कारण है? तो देखिए हीरे की चमक का कारण क्या है, हीरा क्यों चमकता है? तो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण यानी प्रकाश के पुनः आंतरिक परावर्तन के कारण। करेक्ट आएगा ऑप्शन नंबर बी, प्रकाश का आंतरिक परावर्तन या पुनः आंतरिक परावर्तन। नेक्स्ट क्वेश्चन है श्वेत प्रकाश को भिन्न भिन्न रंगों में विभक्त करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो देखिए श्वेत प्रकाश को अलग अलग या भिन्न भिन्न रंगों में विभक्त करना वो क्या कहलाता है? तो प्रिज्म। याद रखिएगा प्रिज्म की सहायता से आ, प्रकाश का जो श्वेत प्रकाश का रंग होता है वो भिन्न भिन्न रंगों में विभक्त होता है, तो प्रिज्म करेक्ट होगा। अगला है फाउंटेन पेन किस नियम पर कार्य करता है? तो याद रखिएगा साथियों फाउंटेन पेन जो होता है वो कैपिलरी क्रिया या केशिकीय क्रिया या केशिका क्रिया पर यह कार्य करता है, तो राइट है ऑप्शन नंबर ए। रात के समय आवासीय क्षेत्र में शोर का अनुमानित स्तर क्या होना चाहिए? तो देखिए रात के समय आवासीय क्षेत्रों में शोर का अनुमानित स्तर, आवासीय क्षेत्र यानी जहां पर लोग रहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा अनुमानित स्तर जो है वो 45 डेसिबल होना चाहिए, ऑप्शन नंबर बी 45 डेसिबल। अब देखिए ध्वनि को डेसिबल में मापा जाता है। अगला है सूर्य की उष्मा पृथ्वी पर कैसे पहुंचती है? तो याद रखिएगा देखिए करेक्ट आंसर है विकिरणों के द्वारा। सूर्य की उष्मा पृथ्वी पर कैसे पहुंचती है? तो विकिरणों के द्वारा। अगला क्वेश्चन है किसी बांध की दीवार नींव यानी आधार पर अधिक चौड़ी होती है क्यों? याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए, ताकि वो दाब को सहन कर सके। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, जल के दाब को सहन कर सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है न्यूटन का पहला गति नियम यह किसकी संकल्पना देता है? तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए जड़त्व की, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फुहारा किस सिद्धांत पर कार्य करता है? साथियों देखिए क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा फुहारा किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो बर्नौली सिद्धांत पर। Option number B correct answer है। अगला है एनेमोमीटर क्या मापने के काम आता है? तो देखिएगा एनेमोमीटर क्या मापने के काम आता है? तो साथियों पवन के वेग को, पवन के वेग को मापा जाता है एनेमोमीटर से, यानी हवा की गति को। अगला है तड़ित किसके द्वारा उत्पन्न होती है? तो ध्यान से देखिएगा तड़ित ये किसके द्वारा उत्पन्न होती है? तो विद्युत विसर्जन से, यानी जिस टाइम बादल गरजता है बिजली चमकती है, याद रखिएगा। करेक्ट है ऑप्शन नंबर ए। अगला है सबसे पहले ग्रह गति का नियम किसने किया था या किसने दिया था? तो देखिए सबसे पहले ग्रह गति, यहाँ ग्रह होगा है ना, ग्रह, ग्रह पढ़िएगा। सबसे पहले ग्रह गति का नियम किसने दिया था या नीरू किसने दिया था? तो याद रखिए केपलर ने, केपलर यानी जॉन्स केपलर ने। Option number B correct answer है साथियों।
अगला है, वायुयान खड़े लूप में हवाई करतब दिखा सकता है किसके कारण? तो देखिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, याद रखिएगा अभिकेंद्र बल के कारण। ठीक है, अभिकेंद्र बल के कारण जो है वायुयान खड़े रूप में हवाई करतब दिखा सकते हैं। इसका मतलब है जो एयरफोर्स के विमान होते हैं, देखते हो ना किस तरह गोल गोल चक्कर लगाते हैं, ये किसके कारण संभव होता है? तो अभिकेंद्र बल के कारण। अगला है, संसार का वह नगर जहां अधिकतम सल्फर डाइऑक्साइड प्रदूषण है। तो याद रखिएगा मिलान में है ना, मिलान मिलान जो कि इटली में स्थित है, जहां पर सबसे अधिक सल्फर डाइऑक्साइड प्रदूषण है, आपको याद रखना है। अगला है, किस सैटेलाइट ने ओजोन छिद्र की उपस्थिति को दर्शाई थी? तो याद रखिए ये भी क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है साथियों। वह कौन सा सैटेलाइट है जिसने ओजोन छिद्र की उपस्थिति को दर्शाई थी? याद रखिएगा निम्बस सेवन उस सैटेलाइट का नाम था, निम्बस सेवन, जिन्होंने सबसे पहले ओजोन छिद्र की उपस्थिति को दर्शाया था। अगला, वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कितनी होती है? तो देखिए वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा 0.03% होता है। याद रखिए option number B right answer होगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, प्रदूषित वायु में साधारणतः पाई जाने वाली धातु कौन सी है? यानी प्रदूषित वायु में साधारण कौन सी धातु पाई जाती है? तो याद रखिएगा सीसा यानी lead, option number B right है। अगला, बी नाइट्रोजनीकरण पर उत्पन्न दृश्य गैस किसकी क्रिया से उत्पन्न होती है? तो याद रखिएगा साथियों बी नाइट्रोजनीकरण पर उत्पन्न दृश्य गैस जो होता है वो देखिए राइजोबियम स्पीसीज, याद रखना राइजोबियम स्पीसीज की क्रिया से उत्पन्न होती है। नेक्स्ट है सल्फर डाइऑक्साइड या उससे उसके रूपांतरित पदार्थों के प्रभाव में कुछ क्या होता है? तो देखिए सल्फर डाइऑक्साइड या उसके रूपांतरित पदार्थों के प्रभाव से क्या होता है? तो याद रखिए क्लोरोफिल का नाश हो जाता है। क्लोरोफिल यानी जिसकी उपस्थिति के कारण पेड़ पौधों का रंग हरा होता है वो नष्ट हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, बोर्ड टेस्ट किसके परीक्षण हेतु उपयोग में लाया जाता है? तो याद रखिएगा साथियों बोर्ड टेस्ट, बोर्ड टेस्ट किसके परीक्षण हेतु उपयोग में लाया जाता है? तो याद रखना जल प्रदूषण है ना, जल प्रदूषण के। अब देखिए बोर्ड, बीओडी बोर्ड का फुल फॉर्म क्या होता है? तो बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, जैविक रूप से कौन सा परितंत्र सबसे अधिक उत्पादक है? सबसे अधिक उत्पादक है ना, देखिएगा राइट आंसर हो जाएगा कधारी मैदान, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। जैविक रूप से कौन सा परितंत्र है जो सबसे अधिक उत्पादक है? तो कधारी मैदान करेक्ट होगा। अगला है समुद्र जिसे सागरीय मरुस्थल कहते हैं, यानी कौन सा समुद्र है जिसको सागरीय मरुस्थल के नाम से भी जाना जाता है? तो याद रखिएगा साथियों सारगेसो सागर, option number A right answer है। अगला है खाद्य श्रृंखला का विचार सर्वप्रथम किसने दिया था? तो याद रखिए खाद्य श्रृंखला का विचार सर्वप्रथम दिया था लिंडम, लिंडम मैन ने, करेक्ट है ऑप्शन नंबर ए। मृत पदार्थ तथा उसमें उपस्थित जीवाणुओं का भक्षण करने वाले जंतुओं को क्या कहा जाता है? तो देखिए करेक्ट आंसर होगा डेट्री, डेट्रीवोरस, याद रखिए मृत पदार्थ तथा उसमें उपस्थित जीवाणुओं का भक्षण करने वाले जंतुओं को डेट्रीवोरस कहा जाता है। अगला है, किसी परिस्थितिकी इकाई में निश्चित समय पर पाई जाने वाली जैविक घटकों के कुल द्रव्यमान को क्या कहते हैं? तो याद रखिएगा बायोमास कहते हैं। सिंपल सा क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, परिस्थिति की पिरामिड की संकल्पना देने का श्रेय किसे जाता है? यानी परिस्थिति की पिरामिड की संकल्पना किसने दिया था? तो करेक्ट आंसर है साथियों सी ई एल्टन ने। इनका नाम याद रखना, सी ई एल्टन। नेक्स्ट है, अम्लीय वर्षा का कारण क्या है? तो देखिए अम्लीय वर्षा का कारण होता है साथियों आमतौर पर SO2 प्लस NO2 की उपस्थिति। ठीक है, तो याद रखिए यहाँ ऑप्शन में दिया हुआ है सल्फर डाइऑक्साइड प्रदूषण, जो कि करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है, जेट विमानों द्वारा उत्पन्न एरोजोल में कौन सा मुख्य प्रदूषक होता है? तो जेट विमान के द्वारा जो साथियों प्रदूषण उत्पन्न होता है उसके एरोजेल में कौन सा मुख्य प्रदूषक होता है? तो याद रखिएगा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए फ्लोरोकार्बन। देखिए ज्वालामुखी फटने पर कौन सा प्राकृतिक चक्र प्रभावित होता है? तो याद रखिएगा फास्फोरस चक्र। जब ज्वालामुखी फटता है तो कौन सा प्राकृतिक का चक्र प्रभावित होता है? तो फास्फोरस चक्र, याद रखिएगा। अगला है, लंबे ताप परिसर को सहन कर लेने वाले प्राणी को क्या कहते हैं? यानी वह प्राणी जो लंबे समय तक ताप को सहन कर सकता है, याद रखिएगा उसको प्रठुतापी बोलते हैं। ऑप्शन नंबर ए प्रठुतापी। अगला है, मुंगे कोयल की चट्टानें स्थित है किस दिशा में? तो देखिएगा साथियों उत्तर में 300 डिग्री व दक्षिण में 300 डिग्री अक्षांश पर, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए 300 डिग्री नॉर्थ व 300 डिग्री साउथ अक्षांश पर मूंगा कोयल की या कोयले की चट्टान स्थित है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा गर्म रुधिधारू जंतु है, यानी वार्म ब्लडेड एनिमल नहीं है? यानी इनमें से कौन सा गर्म रुधिधारी जंतु यानी वार्म ब्लडेड एनिमल नहीं है? तो साथियों देखिएगा यहाँ आपका कबूतर भी गर्म वार्म ब्लडेड एनिमल है, गोरैया भी है, मनुष्य भी है, कोबरा सांप जो होता है ये नहीं है। तो option number D correct answer हो जाएगा कोबरा। अगला है, कम प्रकाश वाले क्षेत्रों में पाए जाने वाले पौधे क्या कहलाते हैं? यानी वो पौधे जो कम प्रकाश वाले क्षेत्र पर उगते हैं उनको क्या कहा जाता है? तो याद रखिएगा saprophyte. Option number C correct answer होगा। अगला क्वेश्चन है साथियों देखिएगा, माफ करना एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड साथियों, सियोफेई होगा ना, कम प्रकाश वाले क्षेत्रों में पाए जाने वाले पौधे, यानी वो पौधे जो छाया में पनपते हैं, छाया में पनपने वाले पौधे उसको सियोफेई बोलते हैं ना। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, इसको करेक्शन कर लीजिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, वायुमंडल का सबसे परिवर्तन परिवर्तनशील तत्व कौन सा है? तो याद रखिएगा oxygen, option number C correct answer है। अगला है, किसकी अंतिम सीमा अंतरिक्ष से आरंभ होती है? तो याद रखिएगा बाहर मंडल, जो कि अंतरिक्ष के सबसे बाहरी में स्थित है, बहमंडल या बहिर्मंडल करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, एक्वीफर का संबंध किससे है? तो देखिए एक्वीफर का संबंध किससे है? तो भूमिगत जल से, याद रखिए ऑप्शन नंबर बी। अगला है, फोटोकॉपी मशीन कौन सा प्रदूषक उत्पन्न करता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ओजोन। देखिए जो जेरोक्स मशीन होता है उससे कौन सा प्रदूषण उत्पन्न होता है? तो ओजोन, याद रखना। अगला है, कमरे में फॉर्मेल्डिहाइड प्रदूषण का सबसे बड़ा स्रोत क्या है?
तो याद रखिए कमरे में फॉर्मेल्डिहाइड प्रदूषण जो होता है उसका सबसे बड़ा स्रोत होता है फर्नीचर। अब देखिए कमरे में फर्नीचर तो होगा ही, सोफा होगा, बेड होगा, जो कि टेबल होगा, जो कि फर्नीचर का बना होगा, और फर्नीचर से फॉर्मेल्डिहाइड प्रदूषण उत्पन्न होता है, आपने पढ़ा होगा। अगला है अखबार की स्याही में पाया जाने वाला विषैला तत्व कौन सा है? अब अखबार जो हम पढ़ते हैं ना, उसकी स्याही में भी विषैला पदार्थ पाया जाता है। कौन सा विषैला पदार्थ? तो लेड, ऑप्शन नंबर बी याद रखिएगा। विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार वायुमंडल में निलंबित कणों की अनुज्ञ सीमा क्या है? तो सारा ऑप्शन सेम हो गया है, कोई भी बताओ आप, डी बताओ चाहे ए बताओ। देखो 120 से 150 माइक्रोग्राम होता है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, ग्रीन हाउस गैसों के प्रति व्यक्ति उत्सर्जन में विश्व में प्रथम स्थान पर कौन सा देश है? तो देखिए ग्रीन हाउस गैस सबसे अधिक उत्पन्न कहां पर होता है? तो साथियों याद रखिएगा, अभी कुछ दिनों पहले ही नया खबर आया था, उसमें चीन आगे आया था, इससे पहले अमेरिका था। तो हमें अभी नया अगर पूछे तो चीन आंसर होगा, और अगर ओवरऑल पूछे तो अमेरिका राइट आंसर होगा। याद रखना, क्वेश्चन जिस टाइप से पूछे उस टाइप से इसको आंसर करना है। अगला क्वेश्चन है, वातावरण में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला प्रदूषक कौन सा है? तो याद रखिएगा करेक्ट आंसर होगा methane, option number B. Next question है, कौन सा हानिकारक पदार्थ नाभिकीय विस्फोट के बाद लंबे समय तक सक्रिय बना रहता है? तो याद रखिएगा साथियों स्टांशियम, स्टांशियम 239। देखिए स्टांशियम के बारे में आपने पढ़ा होगा, इसके कारण आतिशबाजी यानी पटाखे जब हम फोड़ते हैं तो उसका रंग जो लाल होता है वो स्टांशियम की उपस्थिति के कारण ही होता है। ठीक है, तो याद रखना कौन सा हानिकारक पदार्थ है जो नाभिकीय विस्फोट के बाद लंबे समय तक सक्रिय बना रहता है, तो स्टांशियम 239। अगला क्वेश्चन है, किस उद्योग में कार्यरत लोग याद रखिएगा बिसिनासिस रोग से पीड़ित होते हैं? यानी इनमें से कौन सा उद्योग है जहां पर कार्य करने वाले जो लोग होते हैं उनको बिसिनासिस बीमारी हो जाती है? तो याद रखिएगा करेक्ट आंसर होगा कपड़ा उद्योग में कार्य कार्यरत लोग, ऑप्शन नंबर ए। आसवन बांध के पीछे नील नदी के हटने से मिस्र में कौन सी बीमारी फैली थी? तो याद रखिएगा साथियों, देखिए आसवान बांध के पीछे नील नदी के हटने से मिस्र में यानी इजिप्ट में कौन सी बीमारी फैली थी? तो option number A correct answer होगा, याद रखिएगा सिस्टो, देखिए सिस्टोसोमिएसिस नामक बीमारी, करेक्ट है ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, कोयला उद्योग में कार्यरत लोगों को कौन सी बीमारी हो जाती है? तो करेक्ट आंसर होगा साथियों ऑप्शन नंबर ए, याद रखिएगा। देखिए न्यूमो न्यूमोनोकोक्स, न्यूमोनोकोक्स नामक बीमारी उन लोगों को होती है जो लोग कोयला के उद्योग में कार्य करते हैं। अगला है, कवक तथा जीवाणु किस वर्ग में आते हैं? तो करेक्ट आंसर होगा याद रखिए ऑप्शन नंबर ए अपघटक वर्ग में।
अगला है, निम्न परितंत्रों में से कौन सा जैविक रूप से न्यूनतम उत्पादक है? तो देखिए इनमें से कौन सा परितंत्र है? तो याद रखिएगा बहरी, देखिए बहुत गहरी झील, बहुत गहरी झील ये परितंत्र जो है ये जैविक रूप से न्यूनतम उत्पादक वाला क्षेत्र है, आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में खोजा गया परितंत्र कौन सा है? तो देखिए करेक्ट है निकास यानी वेंट, ये हाल ही में खोजा गया परितंत्र है साथियों, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, परिस्थितिकी विकास शब्द को प्रतिपादित किसने किया है? तो याद रखिएगा देखिए परिस्थितिकी विकास, तो याद रखिएगा साथियों ऑनरेस्ट हेकल ने, ऑनरेस्ट हेकल ने सबसे पहले परिस्थितिकी शब्द का प्रतिपादन किया था, ये आपको याद रखना है। चलिएगा अगला क्वेश्चन है, देखिए दो या दो से अधिक समुदायों के बीच साफ साफ परिभाषित या एकीकृत सीमा को परिस्थितिकी में क्या कहा जाता है? तो करेक्ट आंसर है साथियों इकोटोन, ऑप्शन नंबर बी। अगला, एक जीव द्वारा दूसरे जीव के भक्षण से हानि होती है क्या? तो एक जीव द्वारा दूसरे जीव के भक्षण से क्या हानि होती है? तो याद रखिएगा ऊर्जा का, option number C energy. Next है, वर्तमान युग को विष युग नाम दिया है किसने? तो देखिए वर्तमान युग को विष युग किसने नाम दिया है? तो करेक्ट आंसर होगा option number A Rachel Carson ने, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला है, मनुष्य के शरीर में पैर की हड्डी कैसी होती है? तो देखिए मनुष्य के शरीर में जो पैर की हड्डी होती है वो खोखली होती है, ऑप्शन नंबर एक खोखली। अगला, एक नॉटिकल मील ये किसके बराबर होता है? तो याद रखना एक नॉटिकल मील 1.85 किलोमीटर के बराबर होती है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, एक फोटो सेल में प्रकाश ऊर्जा को परिवर्तित किया जाता है किस ऊर्जा में? तो साथियों विद्युत ऊर्जा में, याद रखिए एक फोटो सेल प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा 2 दिसंबर को, ऑप्शन नंबर डी। ईमेल का आविष्कार किसने किया था? तो देखिए ईमेल का आविष्कार किया था रे टॉमलिंसन ने, option number B right answer है। अगला क्वेश्चन है, किसी भी ध्वनि की पिच यानी तारत्व उस ध्वनि तरंग की किस पर निर्भर करती है? तो याद रखिएगा तरंग आवृत्ति पर। किसी भी ध्वनि की पिच यानी तारत्व उस ध्वनि तरंग की तरंग आवृत्ति पर निर्भर करती है। केपलर के किस नियम के अनुसार पृथ्वी अपनी कक्षा पर एक समान दर से गति नहीं करता है? तो याद रखिए केपलर के द्वितीय नियम के अनुसार, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, एक समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या कितनी होती है? तो याद रखिएगा साथियों अनंत होती है, इन्फिनिटी, ऑप्शन नंबर बी। अगला है, इंजनों में रेडिएटर का प्रयोग क्यों किया जाता है? तो करेक्ट आंसर है साथियों इंजन को ठंडा रखने के लिए, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, सापेक्षता के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो देखिए सापेक्षता के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था आइंस्टीन ने, option number A right answer है। किसी जीव द्वारा पोषक तत्वों का सेवन और उनके उपयोग की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो करेक्ट आंसर होगा पोषण, याद रखिएगा न्यूट्रिशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैसा पोषण जिसमें जीव अपना भोजन अन्य जीवित जीव के शरीर से बिना उसे मारे प्राप्त करता है क्या कहलाता है? तो याद रखिएगा परजीवी पोषण, option number B right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, शरीर में भोजन ग्रहण करने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो करेक्ट आंसर होगा अंतर्ग्रहण, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर सी।
चलिए अगला क्वेश्चन है, हेनले का लूप का कार्य ये किससे संबंधित है? तो करेक्ट आंसर होगा उत्सर्जन तंत्र से, याद रखिएगा। हेनले का लूप का कार्य किससे संबंधित है? तो उत्सर्जन तंत्र से। जल द्वारा जो परागण होता है वो क्या कहलाता है? तो याद रखिएगा हाइड्रोफिली, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, हेरोइन ये किससे प्राप्त होती है? तो साथियों हेरोइन ये अफीम पोस्ता से प्राप्त होता है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। लोह आवश्यक है किसके लिए? तो देखिए लोह तत्व हमारे शरीर में आवश्यक है किसके लिए? तो उपयुक्त सभी के लिए। देखिए हीमोग्लोबिन व आरसीबी के निर्माण के लिए, सामान्य स्वास्थ्य बनाए रखने के लिए, शरीर के ऊतकों तक ऑक्सीजन पहुंचाने के लिए, यानी ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी के लिए। प्लास्टिक से कौन सी गैस उत्पन्न होती है? तो देखिएगा प्लास्टिक है ना, प्लास्टिक से कौन सी गैस उत्पन्न होती है? तो याद रखिएगा polyethylene, option number D correct होगा। अगला क्वेश्चन है, गेहूं पर पाए जाने वाले दो प्रमुख कवक रोग कौन से हैं? तो देखिए गेहूं में पाए जाने वाले दो प्रमुख कवक रोग हैं, एक तो काला कीट और दूसरा smut, option number A right answer हो जाएगा। साथियों पहला क्लास था 1500 क्वेश्चन के सीरीज का, जनरल साइंस का, बिहार शिक्षक भर्ती के लिए आपके बीपीएससी के 7th phase के लिए। और ये क्वेश्चन, ये जो क्लास है, ये जो क्वेश्चंस का सीरीज है वो आपके, आप किसी भी के लिए देखो, किसी भी कक्षा के लिए अप्लाई किए हैं, किसी भी माध्यम के लिए, सभी के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। तो आप लोग साथियों अगर बिहार पुलिस, देखिए माफ करना यार, बिहार शिक्षक भर्ती में अपना एक सीट अपना कंफर्म करना चाहते हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। हर एक सब्जेक्ट का classes बिल्कुल शुरू हो चुका, शुरू हो गया है अब, और आपको संपूर्ण तैयारी मिलेगी हमारे इस चैनल में। तो अपना एक सीट कंफर्म करने के लिए चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। इस क्लास को लाइक जरूर करना, अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा आपको आज का क्लास कैसा लगा है। चलिए मिलेंगे अगले क्लास में, तब तक स्वस्थ रहें। जय हिंद साथियों, वंदे मातरम।